नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है स्टडी फॉर exams में। दोस्तों, यह वन लाइन current affairs series का पांचवा वीडियो है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, हमारे कई पेड ग्रुप चलते हैं। अगर आप इन पेड ग्रुप को लेना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर कॉल कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, देखते हैं आज का पहला प्रश्न लोग। किस राज्य सरकार ने सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य करने वाले राज्य के संस्थानों के लिए राजीव गांधी पुरस्कार बनाने का निर्णय लिया है? तो यह महाराष्ट्र सरकार ने निर्णय लिया है राजीव गांधी पुरस्कार के लिए। हाल ही में केंद्र सरकार ने राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का जो नाम है वह मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार रख दिया है। बात करते हैं राजीव गांधी की, तो यह भारत के छठे प्रधानमंत्री थे। छठे पीएम जो है वह बने थे राजीव गांधी, और यह सबसे कम उम्र के पीएम बनने वाले भारतीय हैं। और इनका जो कार्यकाल था वह उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ नवासी तक इनका कार्यकाल था। और यह जब पीएम बने थे इनकी जो उम्र थी वह 40 वर्ष थी। आते हैं अगला प्रश्न लोग। हाल ही में कौन सा शहर 18 साल से ज़्यादा उम्र के सभी लोगों का कोविड नाइन्टीन के खिलाफ 100% वैक्सीनेशन करने वाला पहला भारतीय शहर बना है? तो यह जो शहर बना है यह भुवनेश्वर बना है, जिसने अपना 100% वैक्सीनेशन किया है। भुवनेश्वर जो है यह ओडिशा की राजधानी है और इसे पूर्व का काशी भी कहा जाता है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। भारत की प्रमुख सैन्य प्रदर्शनी डिफेंस एक्सपो मार्च 2022 में कहाँ आयोजित की जाएगी? तो यह गुजरात की राजधानी गांधीनगर में इसका आयोजन किया जाएगा और यह 11 से 13 मार्च के मार्च 2022 के बीच इसका आयोजन किया जाएगा। डिफेंस एक्सपो यह हर दो साल में एक बार लगता है और पिछला जो इसका संस्करण आयोजित किया गया था वह लखनऊ में आयोजित किया गया, 2022 में लखनऊ में आयोजित किया गया था। 2022वां जो संस्करण होगा यह बारहवां संस्करण आपका आयोजित किया जाएगा और इसकी जो थीम रखी गई है वह India the emerging defence manufacturing hub इसकी थीम रखी गई है। गुजरात की राजधानी गांधीनगर है और गुजरात के जो वर्तमान सीएम है वह भूपेंद्र भाई पटेल हैं और गुजरात का जो गठन हुआ है वह 1 मई 1960 में गुजरात का गठन हुआ है। आते हैं अगला प्रश्न लोग।
हाल ही में भारत ने किस देश के साथ ब्रह्मपुत्र और सतलुज नदियों पर एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, जो पाँच वर्षों के लिए लागू रहेगा? तो यह भारत और चीन के मध्य यह समझौता हुआ है। बात करते हैं ब्रह्मपुत्र नदी की, तो इसका जो उद्गम है यह तिब्बत के मानसरोवर झील के पास इसका उद्गम होता है और यह भारत के अरुणाचल प्रदेश में सर्वप्रथम प्रवेश करती है और बांग्लादेश में इसे जमुना के नाम से जाना जाता है। ब्रह्मपुत्र को जमुना के नाम से बांग्लादेश में जाना जाता है और यह जो बंगाल खाड़ी में जाकर गिरती है और इसकी जो कुल लंबाई है वह लगभग उनतीस सौ किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है। बात करते हैं सतलुज नदी की, तो इसका जो प्राचीन नाम है वह सतुद्री है और यह सिंधु की एक सहायक नदी है और इसकी जो कुल लंबाई है वह 1450 किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है और इसका जो उद्गम होता है वह भी मानसरोवर झील के निकट से इसका उद्गम होता है और हिमाचल प्रदेश में इसी नदी पर भाखड़ा नांगल परियोजना भी स्थित है सतलज नदी पर। आते हैं अगला प्रश्न लोग। अगस्त 2021 में आपदा प्रतिरोधी बुनियादी ढांचे के लिए गठबंधन सीडीआरआई का कौन सा देश नया सदस्य बना है? तो यह आपका बांग्लादेश नया सदस्य बना है सीडीआरआई का। सीडीआरआई की जो स्थापना है वह प्रधानमंत्री ने 2019 में की थी और बांग्लादेश इसका पच्चीसवां सदस्य बना है सीडीआरआई का। बात करते हैं बांग्लादेश की, तो बांग्लादेश की जो राजधानी है वह ढाका है और यहाँ की जो करेंसी है वह आपकी टका है और वर्तमान जो पीएम है बांग्लादेश के वह शेख हसीना जी हैं और बांग्लादेश की जो स्थापना हुई है वह 1971 में बांग्लादेश बना है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने उत्तर प्रदेश के किस जिले में सेवा कुंज आश्रम का उद्घाटन किया है? तो इन्होंने सोनभद्र जिले में इसका उद्घाटन किया है। बिरसा मुंडा की जयंती के समारोह वनवासी समागम आयोजित किया गया था और इसके जो मुख्य अतिथि थे वह राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी थे और इसी में इन्होंने सेवा कुंज आश्रम का उद्घाटन किया है। बात करते हैं सोनभद्र की, तो सोनभद्र यूपी का सबसे दक्षिणी जिला है और यह उत्तर प्रदेश का दूसरा सबसे बड़ा जिला है। सबसे बड़ा जो जिला है वह आपका लखीमपुर खीरी है और दूसरा जो स्थान आता है वह सोनभद्र का आता है। सोनभद्र जो है कुल चार राज्यों की सीमाएँ स्पर्श करती हैं सोनभद्र से और वो राज्य आप लोग जान लीजिए वह आपका एमपी है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, झारखंड है और बिहार है। चार राज्यों की सीमाएँ जो हैं वह सोनभद्र को स्पर्श करते हैं। आते हैं अगला प्रश्न लोग। टोक्यो ओलंपिक 2020 जो 2021 में आयोजित किया गया है में भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने किस देश को पाँच चार से हराकर कांस्य पदक जीता है? तो यह भारतीय टीम ने जर्मनी को हराकर कांस्य पदक को जीता है। और पुरुष हॉकी टीम इकतालीस साल बाद हॉकी में पदक जीती है। पिछली बार पदक 1980 में स्वर्ण पदक जीती थी भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने। और टोक्यो ओलंपिक में जो कप्तान रहे हैं भारतीय पुरुष हॉकी टीम के, वह मनप्रीत सिंह रहे हैं। मनप्रीत सिंह कप्तान थे पुरुष हॉकी टीम के। इनका नाम आप लोग नोट कर लीजिएगा क्योंकि बराबर परीक्षाओं में यह प्रश्न पूछा जा रहा है। आए तो अगला प्रश्न लोग, टोक्यो ओलंपिक 2020 में नीरज चोपड़ा ने पुरुषों की भाला फेंक प्रतिस्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले भारत के पहले एथलीट और अभिनव बिंद्रा के बाद भारत के दूसरे व्यक्तिगत ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता बन गए हैं। अभिनव बिंद्रा ने किस ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता था? तो इन्होंने बीजिंग ओलंपिक जो 2008 में आयोजित किया गया था उसमें स्वर्ण पदक जीता था और यह एक शूटर हैं। और नीरज चोपड़ा ने कुल सत्तासी दशमलव पाँच आठ मीटर जेवलिन फेंक कर यह स्वर्ण पदक को जीता था। टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत ने कुल सात पदक जीते थे, सात पदक जीते थे, जिनमें एक स्वर्ण था, दो रजत था और चार आपके कांस्य पदक थे। यह सब चीज़ें आप लोग नोट करते चलिएगा। आते हैं अगला प्रश्न लोग, किस राज्य की मनोहरी गोल्ड टी नामक चाय की एक दुर्लभ किस्म को निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये प्रति किलोग्राम रिकॉर्ड कीमत पर नीलाम किया गया है? तो यह जो चाय है यह असम की है, जिसे सौरभ चाय ट्रेडर्स को बेची गई है। और इससे पहले जो रिकॉर्ड रहा है वह गोल्ड बटरफ्लाई टी का था और यह जो टी बिकी थी, यह जो चाय बिकी थी, वह पचहत्तर हज़ार रुपये प्रति किलोग्राम इसके दाम था और उसको रिकॉर्ड, वह रिकॉर्ड जो है वह टूट गया है। अब यह रिकॉर्ड बन गया है मनोहरी गोल्ड टी का, जिन्होंने निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये प्रति किलोग्राम इसे बेचा है। बात करते हैं असम की, तो असम की जो राजधानी है वह दिसपुर है और यहाँ के जो वर्तमान सीएम है वह हिमंत बिस्वा शर्मा यहाँ के सीएम है। यहाँ का कामाख्या मंदिर काफ़ी प्रसिद्ध है। यहाँ पर Kaziranga national park, Nameri national park, Orang national park और मानस नेशनल पार्क जो है स्थित हैं असम में। आते हैं अगला प्रश्न लोग, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने हाल ही में राष्ट्रीय एकता गीत लॉन्च किया है, जिसे राष्ट्रीय कैडेट कोर के कैडेटों ने तैयार किया है। यह राष्ट्रीय गीत कितनी भाषाओं में रचा गया है? यह जो गीत है यह कुल 22 भाषाओं में रचा गया है। एनसीसी की जो स्थापना हुई है वह 1948 में इसकी स्थापना हुई है और इसके लिए पंडित हेमवती कुंजरू की अध्यक्षता वाली समिति ने इसकी सिफारिश की थी बनने के लिए एनसीसी की।
आते हैं अगला प्रश्न लोग। तेरह जनवरी 2022 को किस केंद्रीय मंत्री ने भारत वन स्थित रिपोर्ट 2021 को जारी किया है? तो यह भूपेंद्र यादव ने जारी किया है भारत वन स्थित रिपोर्ट 2021 को। और यह जो रिपोर्ट है यह प्रत्येक दो वर्ष में एक बार जारी की जाती है और इसे पिछली बार 2019 में जारी की गई थी। इसके ऊपर एक अलग से वीडियो बनाई गई है, आप लोग उसे देख सकते हैं कि किस राज्य में कितना विस्तार हुआ, ओवरऑल कितना विस्तार हुआ, सब कुछ उसमें बताया गया है, आप लोग उसे देख सकते हैं। और उसका जो वीडियो का जो लिंक है मैं इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप लोग वहाँ से जाकर आप लोग देख सकते हैं। आते हैं अगला प्रश्न लोग। जनवरी 2022 को विश्व आर्थिक मंच ने वैश्विक जोखिम रिपोर्ट का कौन सा संस्करण जारी किया है? तो यह सत्रहवां संस्करण जारी किया है विश्व आर्थिक मंच ने वैश्विक जोखिम रिपोर्ट का। विश्व आर्थिक मंच जो है यह एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है और इसकी जो स्थापना हुई है वह 1971 में इसकी स्थापना हुई है और इसका जो मुख्यालय है वह जेनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। हाल ही में रॉकेट वैज्ञानिक एस सोमनाथ को किस संस्थान के अगले अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो यह इसरो के नए अध्यक्ष बने हैं एस सोमनाथ जी, और यह इसरो के दसवें अध्यक्ष बने हैं। इससे पहले जो अध्यक्ष थे वह के सिवान जी थे। बात करते हैं इसरो की, तो इसरो की जो स्थापना हुई है वह 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को इसरो की स्थापना हुई है और इसका जो मुख्यालय है वह बेंगलुरु में स्थित है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। 12 जनवरी 2022 को भारत और किस देश के वरिष्ठ अधिकारियों के बीच होमलैंड सुरक्षा वार्ता आयोजित की गई थी? तो यह भारत और अमेरिका के मध्य वरिष्ठ अधिकारियों के बीच होमलैंड सुरक्षा वार्ता आयोजित की गई थी। 10 अगस्त 2021 को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के किस शहर में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से एलपीजी कनेक्शन सौंपकर उज्ज्वला योजना, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के दूसरे चरण उज्ज्वला 2.0 का शुभारंभ किया है? तो यह महोबा में इसका शुभारंभ किया गया है। और इससे पहले प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना शुरू की गई थी वह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा ही शुरू की गई थी और इसे 1 मई 2016 में इसकी शुरुआत की गई थी और यह आपके बलिया शुरुआत हुई थी। और दूसरा जो संस्करण इसका है यह महोबा में इसकी शुरुआत की गई है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। हाल ही में भारत और किस देश ने संयुक्त रूप से अल मोहद अल हिंद 2021 नामक अपना पहला नौसैनिक अभ्यास आयोजित किया है? तो यह भारत और सऊदी अरब के बीच पहला नौसैनिक अभ्यास अल मोहद अल हिंद 2021 हुआ है और इसमें भारत की ओर से आईएनएस कोची शामिल हुआ था। आए थे अगला प्रश्न लोग। Skytrax world airport award ranking 2021 में दोहा हमाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को विश्व के सबसे श्रेष्ठ हवाई अड्डे के रूप में चुना गया है। यह हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? यह जो हवाई अड्डा है यह कतर में स्थित है।
दोहा हमाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को प्रथम स्थान प्रदान किया गया है। दूसरे स्थान पर टोक्यो का एयरपोर्ट है। तीसरा जो स्थान प्रदान किया गया है वह सिंगापुर का है। भारत के नई दिल्ली का इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो है यह पैंतालीसवें स्थान पर है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। हाल ही में भारत के पहले कौशल विकास केंद्र डब्ल्यू एस सी का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? तो इसका जो उद्घाटन है वह भुवनेश्वर में किया गया है और इसका उद्घाटन यह उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने जी ने किया है और इसके लिए कुल 1342 करोड़ रुपए इसका बजट रखा गया है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। भारत ने किस वर्ष तक ऊर्जा स्वतंत्र बनने का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो यह दो हज़ार सैंतालीस तक भारत ऊर्जा स्वतंत्र बनने का लक्ष्य रखा है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। हाल ही में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान बन गया है? तो यह असम का काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है, जो सैटेलाइट फ़ोन से लैस होने वाला भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान बन गया है। यहाँ पर कुल 10 सैटेलाइट फ़ोन दिए गए हैं और असम का काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है यह एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है और यह कुल, इसका जो कुल एरिया है वह 430 वर्ग किलोमीटर इसका कुल एरिया है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को पूरा देखने धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।